नमस्कार मैं डॉक्टर रंजना बेकन, सीनिय कंसल्टन अप्स्टेट्रिक्स गानेकॉलोजी मानिपाल हॉस्पोटल गाजियबाद एक बार फिर आपके सामने उपस्ते थूँ गाइनेकॉलोजी का एक नया टॉपिक लेकर नॉर्मल प्रेगनेंसी एंड वाट तो एक्सपेक हैं इस बारे में हम कुछ शर्चा करेंगे प्रथम प्रेगनेंसी हो तो और भी ज्यादा खुशी का महल होता है तो हम बात करते हैं कि प्रेगनेंसी को तीन हिश्वों में दिवाइट करते हैं 1st trimester, 2nd trimester और 3rd trimester तीन तीन महिनों के हिसाब से हम प्रेगनेंसी को आगे बढ़ाते हैं जैसे आपके दिन चड़ते हैं आप सबसे पहले अपने कानकॉल जिस से मिलें और वो आपको यूरेन प्रेगनेंसी टेस्ट या सीरम बीटा एसीजी ब्लड टेस्ट से ये कंफर्म करके बताएंगी कि आप प्रेगनेंट हैं उसके बाद क्या करेंगे कि ह अपको देंगे कुछ विटामिन्स जो आपको प्रथम ट्रैमेस्टर में खाने होते हैं जैसे फोलिक असे विटामिन बी-ट्वैल और अपना ख्याल रखना होता है आपको ख्याल रखने में क्या करना है उचित खानपान रखना है जंक फूट से बचना है और स्वस्त आठ्वे सब्ता में होने वाले अल्ट्रसाउन में हम ये चेक करेंगे कि बच्चे की धर्कन आ गए की नहीं एक बार बच्चे की धर्कन आ जाती है तो मदर का बेसलाइन आंटेनेटल प्रोफाइल यानि की कुछ ब्लड टेस्ट करते हैं चेक करने के लिए कि मदर बिरकुर ठीक है उसके बाद हम आपको फिर से कहते हैं उचित रेस्ट करें दिन में दो घंटा दुपहर में लेटने की कोशिश करें रात में आठ घंटे की नींद लें और खुब पानी पिएं दूद दही चाच उचित मात्रा में लें इसके पश्चात आता है कि हमारा सेकंड अल्टरसाउंड कब होगा सेकंड अल्टरसाउंड हमारा होगा करीबन बारे हफते पे जिस वक हम बिच्चे की नेजल पोन और न्यूकल ट्रांसलूसंसी चेक करते हैं इसमें बच्चे का स्कल ब्रेन रीर की हड़ी इन सब की करते हैं डाउन संड्रोम आपने जरूर सुना होगा डाउन संड्रोम को रूल आउट कर देते हैं बार्वें हफते में इसके पश्चात तीन महीने निकलने पर आपके ट्रीट्मेंट में कैल्शियम और विटैमिन डी आइरन यह सब और एड हो जाता है यदि प्रथम ट्रा नौजिया वामेटिंग होती है उसके लिए डाक्टर को जरूर बताएं वह आपके लिए उस्चे ट्रीट्मेंट जोडेंगी नौजिया वामेटिंग से बेगोर परिशान ना हो प्रथम ट्राइमस्टर में नौजिया वामेटिंग बहुत लोगों को होता है लेकिन इससे होने की जुरूत नहीं है बस आपको अपना लिक्विड इंटेक बढ़ा के रखना है दुटिय ट्राइमेस्टर याने की चौथे महीने से क्या करना है चौथे महीना जब आपका कंप्लीट होता है तब डॉक्टर आपको पेट से जांचती है उपर से देखने पे हलका सा प्र लेवल टू अल्ट्रासाउंड किया जाता है यह लेवल टू अल्ट्रासाउंड जो है बच्चे की पून संपून चारेरिक बनावट की जांच की जाती है कि सब कुछ बिल्कुर ठीक है अनाटमिकल टेस्ट ली बच्चे को टेस्ट किया जाता है इसलिए इसको अनॉमली स् इस ट्राइमस्टर में आपका immunization भी होता है, यानि कि एक tetanus का टीका लगता है, उसके एक महीने पर चाथ आपको दूसरा Boost 만들 या Tdap का वैक्सिन लगता है, उसके एक महीने पर चाथ आपको Flu vaccine लगता है, इस प्रकार आपको द्वितिय ट्राइमस्टर में आपका immunization एक-एक महीने के अंतराल पर संपून कर दिया जाता है फिर आपको छटे महीने पे दुबारा से blood test करने होते हैं इन blood test में खर्स करके चेक किया जाता है gestational diabetes को rule out करने के लिए जिसमें आपका oral glucose tolerance test किया जाता है 75 gram glucose से तता आपका hemoglobin, thyroid, blood glucose, fasting, PP यह सब कुछ चेक किया जाता है यह सब कुछ ठीक यदि है तो कोई पुहमरानी की बात नहीं है और हम अपने third trimester में आराम से प्रवेश करते हैं इस दौरान आप हर महीने अपने doctor से मिल रहे होते हैं सात्वे महीने में आपका ultrasound होता है जिसे हम growth scan कहते हैं ultrasound growth scan में baby का weight और growth जैसे की नाम से जाहिर है हम पूरा चेक करते हैं ultrasound में growth scan होने पर हम अंदाज सिर्थ सोचते हैं और आपको हम फिर से advice करते हैं कि अब इस एक महीने में एक किलो बच्चे का वजन बढ़ेगा जो आपका आठवा महीना है इसलिए आप अपनी डाइट में carbohydrates के साथ साथ उचित मात्रा में protein का भी ख्याल रखें इस दौरान आप अपने blood pressure और weight का भी ध्यान रखें रंगीन ultrasound करते हैं जिसमें यह चेक करते हैं कि मा की और से बच्चे की और जाने वाले blood circulation एकदम सही तरीके से हो रहा है यदि कुछ दिक्कत है तो उसमें दवाईयां जोड़ी जाती हैं लेकिन खबरानी की कोई बात नहीं है आठमा महीना जब successfully हो जाता है तब आप तयारी करते हैं कि full term pregnancy में आप delivery ले तयार हो उस वक्त आप अपना pregnancy bag तयार करते हैं कि बेबी के कपड़े तयार रखने हैं आपको अपना समान तयार रखना है साड़े आठ महीने के बाद हम उमीद करते हैं आप कभी भी लेबर में जा सकते हैं इस प्रकार यदि normal pregnancy है तो केवल इतना ही कुछ होगा लेकिन ध्यान रखें आपको हर महीना अपने डॉक्टर से मिलना है उनके कहे अनुसार चलना है वक्त से vaccination लगवाना है वक्त से blood test कराने है और रोज अपने वक्त से medicines लेनी है और उचित खानपान का ध्यान रखना है यदि और कोई आपके सवालात हो तो कृपिया अपने डॉक्टर से locally जरूर मिले धन्यवाद